नमस्ते मैं हूँ पूनम गौड और आप देख रहे हैं वन्मर्ण्यूस.com की प्रस्तुतियों ग्रहों की बाते आज की प्रोग्राम में मैं बताऊंगी आज का पंचांग हर राशी का राशी फल एक रोचक सी कहानी सुनाऊंगी मैं और आखिर तक मेरे साथ जुड़े उनका साल कैसा जाएगा साल भर के उपाई क्या रहेंगे सब बताऊंगी मैं शुरू करते हैं आज के पंचांग से आज बुद्वार 24 अप्रेल 2024 है चैत्र का महीना चल रहा है क्रिश्न पक्ष की प्रतिपदा तिथी रहेगी पून रात्री स्वाती नक्षत्र रहेगा रा प्रेल प्राता पांच बच कर छे मिनट तक और उसके बाद व्यतिपात योग राहुकाल रहेगा दोपाहर 12 बजे से डेड़ बजे तक दिशाशूल उत्तर रहेगा प्रतिपदा को कुश्मांडा कुमहडा यानि पेठा नखाएं क्योंकि ये धन का नाश करने वाला होता ह ऐसा ब्रह्म वेवर्थ पुराण के ब्रह्म खंड में कहा गया है आज से वैशाक प्रारंब है बात करते हैं राशी फल की मैं यहाँ पर ये बता देना चाहती हूं कि मैं राशी फल चंद्र राशी से या नाम राशी से बताती हूं मेश राशी समाज सेवा के लिए धन राशी दान कर सकते हैं आप उच्च शिक्षा के लिए विदेश यात्रा के योग बन रहे हैं बेनामी प्रॉपर्टी न मिलने से टेंशन रह सकती है वरिशब राशी असंतोश और टेंशन के रहते हुए भी आप कोई एग्रिमेंट साइन कर सकते हैं भाग्या आपके साथ है घबराई नहीं मिथुन राशी उच्च पद्वी की नौकरी या व्यवसाए आज आपके जीवन का केंदर बिंदु रह सकते हैं समाद सेवा के कारे में कुछ समय व्यती होगा करकराशी खान पान का ध्यान रखें कोई रोग बढ़ सकता है जरूरत से ज़्यादा न खाएं पॉस्टिक भोजन ग्रहन करें विद्यार्थी मेडिकल या लॉग की स्ट्रीम को चुन सकते हैं या उसमें रुची बढ़ सकती है लीडर्स के लिए दिन अच्छा भी देगा सिंग राशी ओकल्ट में रुची होती दिख रही है घर में रहकर मेडिटेशन करें बाहर जाना टाल दें संतान से टेंशन कन्याराशी प्रॉपर्टी डीलर्स के लिए दिन अच्छा है रिष्टेदारों के साथ पडोसियों के साथ दिन अच्छा भीतेगा पत्नी को वाहन गिफ्ट कर सकते हैं आजा दुलाराशी एडवर्टीजमेंट से जुड़े लोगों को लाब होता दिख रहा है कम्प्यू में रुची रह सकती है शेयर मार्केट से लाब हो सकता है धनुराशी मा के साथ समय घर पर रहकर ही पीतेगा शिक्षा को लेकर विचार कर सकते हैं आप वाहन खरीदने का भी मन बना सकते हैं मकराशी विदेश सेटलमेंट के योग बनते हैं एडवर्टीजमेंट पर पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं आप घर से दूर की यात्रा के योग बनते हैं लेकन के कार्य में मन लगेगा कुमराशी लाब ही लाब होता दिख रहा है आज सफलता हाथ लगेगी दोस्तों की मदद से खुशी मिलेगी मीन राशी मान सम्मान की प्राप्ति के साथ साथ व्यवसाई में सफलता मिल सकती है अपने लिए सोचना व कार्य करना आज आपकी प्रमुखता रहेगी ये था राशी का राशी पल बात करते हैं कहाने किस्से की एक दिन एक व्यक्ती आटो से रेलवे स्टेशन जा रहा था आटो वाला बड़े अराम से आटो चला रहा था एक कार अचानक ही पार्किंग से निकल कर रोड पर आ गई आटो चालक ने तेजी से ब्रेक लगाया और कार आटो से टकराते टकराते बची कार चालक गुसे में आटो वाले को ही भला बुरा कहने लगा जबकि गल्ती कार चालक की थी आटो चालक एक सत्संगी था सकारात्मक विचार सुनने सुनाने वाला था उसने कार वाले की बातों पर गुसा नहीं किया और शमा मांगते हुए आगे बढ़ गया आटो में बैठे व्यक्ति को कार वाले की हरकत पर गुसा आ रहा था और उसने आटो वाले से पूछी लिया तुमने उस कार वाले को बिना कुछ कहे ऐसे ही क्यों जाने दिया उसने तुमें भला बुरा कहा जबकि गलती तो उसी की थी हमारी किस्मत अच्छी है नहीं तो उसकी वज़े से हम अभी हस्पिताल में होते आटो वाले ने कहा साब बहुत से लोग गार्बेच ट्रक यानि कूडे का ट्रक की तरह से होते हैं वे बहुत सारा कूड़ा अपने दिमाग में भरे हुए चलते हैं जिन चीजों की जीवन में कोई जरूरत नहीं होती उनको मेहनत करके जोडते रहते हैं जैसे क्रोध, घ्रिणा, चिन्ता, निराशा, अदि जब उनके दिमाग में इनका कूड़ा बहुत अधिक हो जाता है तो वे अपना भोज हलका करने के लिए इसे दूसरों पर फेकने का मौका ढूंतने लगते हैं इसलिए मैं ऐसे लोगों से दूरी बनाए रखता हूँ और उन्हें दूर से ही मुस्कुरा कर अलविदा कह देता हूँ क्योंकि अगर उन जैसे लोगों द्वारा गिराया हुआ कूड़ा मैंने स्विकार कर लिया तो मैं भी एक कूड़े का ट्रक बन जाओंगा और अपने साथ साथ आसपास के लोगों पर भी वही कूड़ा गिराता रहूँगा मैं सोचता हूँ जिन्दगी बहुत खूबसूरत है इसलिए जो हमसे अच्छा व्यवार करते हैं उन्हें धन्यवाद कहें और जो हमसे अच्छा व्यवार नहीं करते उन्हें मुस्कुरा कर माफ कर दो हमें यह याद रखना चाहिए कि सभी मानसिक रोगी केवल अस्पताल में ही नहीं रहते कुछ हमारे आसपास खुले में भी घूंगते रहते हैं प्रकृति के नियम यदी यही होते हैं कि यदी खेत में बीज न डालें जाए तो कुदरत उसे घास फूस से भर देती हैं उसी तरह यदी दिमाग में सकारात्मक विचार न भरे जाएं तो नकारात्मक विचार अपनी जगे बना ही लेते हैं दूसरा नियम यह भी है कि जिसके पास जो होता है वही बाणता है सुखी सुख बाणता है दुखी दुख बाणता है ज्यानी ज्यान बाणता है ब्रमित ब्रम बाणता है और भेवीत भे बाणता है जो खुद डरा हुआ है वो औरों को डराता है दबा हुआ है वो दबाता चमका हुआ है वो चमका आता है यह थी आज की कहानी बात करते हैं जिनका जनम दिन है आप सब को जनम दिन की धेर सारी शुब कामना है आपका साल उन्नती भरा रहे यही कामना है हमारी अब बात करते हैं आपके वर्षफल की 2024 में अकेवला परिवार के साथ समय विपीद करेंगे अपितु काम में कॉम्पिटिशन मिलेगा इस वर्ष आप योजना तो बहुत अच्छी बनाएंगे किन्तु आलस्य के कारण उसे कार्यानवित नहीं कर पाएंगे इमोशन्स भी कुछ कम रहेंगी जिसकी वज़े से परिवार के सदस्यों को शिकायत रह सकती हैं तालाग का केस चल रहा है तो संभावनाएं अच्छी हैं लंबे अरसे से वाहन प्राप्ति की यदि इच्छा रह रही है तो आपको वाहन इस साल मिल जाएगा किन्तु वाहन बहुत ध्यान से चलाएं इस समय कोई भी नई शुरू आतना करें यदि इस समय कोई भी नया काम शुरू करते हैं तो वह पूर्ण नहीं होगा अगर विवार शादी का भी मन बनता है तो वो भी टाल दें इस साल पुनर निरीक्षन का ये समय रहेगा अपने पिछले नौ वर्षों के कार्य कलापों पर विहंगम द्रिष्टी डाल कर निसार तत्वों का त्याग करतें इस वर्ष के अंतिम तीन महिनों में ये काफिस फश्ट हो जाएगा कि आने वाले नौ वर्षों में आप क्या और क्या नहीं बात करते हैं आपके साल भर के उपायों की हरे रंका क्रिस्टल का ब्रेसलेट पहने चार मुखी रुद्राक्ष धारन करें कलाई पर हरा धागा बांदें हरी वस्तुएं ट्रांसजेंडर को दान के करें गाएं को चीटियों को मचलियों को कुछ खाने को दे गुपाल सहस्र नाम स्तोत्र का पार्ट करें गणेश धर्वशीष का पार्ट करें या सुने बुद्ध स्तोत्र का पार्ट करें अगर मेरे इन बताये गए उपायों में से कोई दो उपाय भी आप कर लेते हैं तो आपका जो आलस्य है वो दूर हो जाएगा और आपकी दिल का आइकॉन जरूर दबाएं और कल फिर मेरे साथ जुडियेगा oneworldnews.com की प्रस्तुती ओन ग्रहों की बाते में नमस्ते